Hello friends, welcome to my Pacific wall. Friends, जैसा कि आप सब जानते हैं कि कोरोना बहुत तेजी से फैल रहा है, प्रतिदिन कोरोना पॉजिटिव लोगों की संख्या बढ़ती ही जा रही है और क्योंकि हमने नवरात्रि किए हैं और चौकी भी लगाई है, कलश की स्थापना भी की है, तो हमें विसर्जन भी करना पड़ेगा, यानी कि हमें मैया रानी को विदा भी करना पड़ेगा। लेकिन इस बार हम विसर्जन के लिए बाहर नहीं जा सकते हैं क्योंकि बाहर जाना हमारे लिए खतरे से खाली नहीं है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको घर पर ही आप कितनी आसानी से विसर्जन कर सकते हैं इसके बारे में बताऊंगी। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आपको विसर्जन के लिए बाहर जाने की जरूरत नहीं है, आप घर पर ही बहुत आसानी से इको फ्रेंडली विसर्जन कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम लोग जो हमने कलश की स्थापना की है इसके बारे में बात करेंगे। तो जो नारियल है, जो ये नारियल हमने लिया है, कुछ लोग इसको तोड़कर प्रसाद बना लेते हैं और कुछ लोग इसका विसर्जन करते हैं। तो अगर आपके यहाँ पर इस नारियल को नहीं तोड़ा जाता है तो आप इसको विसर्जित भी कर सकते हैं, लेकिन हमारे यहाँ पर जो ये नारियल है इसको तोड़कर प्रसाद बना लिया जाता है। और इसके बाद जो ये कलश है इसको हम लोग डेकोरेट कर लेते हैं, जो कि मैं आपको दिखाऊंगी कि किस तरह हम लोग डेकोरेट करते हैं। उसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि हम लोग जवारे का भी क्या करेंगे और कुंडे का क्या करेंगे। इसके बाद जो ये मूर्तियां ली है मैंने और जो सिंगार का सामान लिया है, इन सब के बारे में मैं बारी-बारी आपको बताती रहूंगी। तो फ्रेंड्स, जो हमने सिंगार का सामान लिया है, क्योंकि हम बाहर किसी को नहीं दे सकते हैं, बाहर तो हमें जाना ही नहीं है, तो अगर घर में ही आपके घर में कोई आपकी देवरानी जेठानी कोई भी है तो आप उनके साथ ये सामान बांट सकते हैं, और अगर कोई भी नहीं है तो आप फिर खुद ही इसको यूज कर लें। और जो प्रसाद आपने लिया है, ये प्रसाद आप सभी घर के जितने भी मेंबर हैं सभी प्रसाद के रूप में इसे ग्रहण कर लें। जो फूल आप डेली चढ़ाते हैं, फूल और जो भी सामग्री आप डेली चढ़ाते हैं उसको आप इकट्ठा कर लें पूरे नौ दिन तक, जितने दिन भी आपने चढ़ाया है। और जो ये चुन्नी आपने ली है इसको आप अपनी बाइक पर या अपनी गाड़ी में बांध सकते हैं। और ये जो सामग्री है, जो हम हवन सामग्री यूज करते हैं या जो करसी पर हम लोग भोग लगाते हैं, उसकी सारी राख आप एक जगह इकट्ठी कर लें। इसके बाद जवारे, कलश और ये सारी चीजें कैसे विसर्जित करनी है ये मैं आपको बताती हूँ। तो जो कलश है उसको हम इस तरह से डेकोरेट कर सकते हैं। देखिए बहुत सुंदर लगते हैं ये कलश डेकोरेट करने के बाद। आप इसको फ्लावर पॉट की तरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं, एज ए शो पीस भी ये बहुत अच्छा लगेगा और आप इसको प्लांटर की तरह भी यूज कर सकते हैं। और इसके बाद जो जवारे होंगे हमारे, नौ दिन में जवारे बहुत अच्छे हो जाते हैं, बड़े-बड़े हो जाते हैं। तो आप इन जवारों को ऊपर ऊपर से काट कर और इनका जूस बना सकते हैं। तो हम लोग जब ये जवारे मतलब कलश हटा देते हैं जब हम, तो इस तरह से हम लोग ये सारे जवारे ऊपर ऊपर से आप इस इनको काट लें और उसके बाद इनका आप जूस बनाकर सभी प्रसाद के रूप में ग्रहण कर सकते हैं। और अगर आप इसको विसर्जित करना चाहते हैं तो एज it is आप इनको विसर्जित भी कर सकते हैं या किसी भी पेड़ में रख दें और सूखने के बाद ये अपने आप ही खाद बन जाएंगे। यहाँ पर उसके बाद मैं सारा सामान ले लूंगी, जो भी हमारे पास सामान था, जैसे जितने दिन भी हमने भोग लगाया करसी पे उसकी राख, या हवन जो किया उसकी राख, जो पत्ते थे वो, जो फूल हैं वो, जो भी चीजें हमने इस्तेमाल की है सारी चीजें हम लोग ले लेंगे। और एक गमले को आधा खाली कर लें आप। आधा खाली करने के बाद ये सारी चीजें आप जो जो चीजें आपको विसर्जित करनी है आप वो सारी चीजें इस गमले में डाल दें। और उसके बाद जो ये कुंडा बचा है इसको आप धोकर पक्षियों के पानी पीने के लिए भी रख सकते हैं, या इसको डेकोरेट करके आप इसमें वाटर कैंडल वगैरह भी लगाने के लिए इसको यूज कर सकते हैं। अब देखिए जो भी सामान, जो भी हमने यहाँ पर ये विसर्जन के लिए जो सामान लिया है उसको हम इस तरह से फैला लेंगे, इसका बहुत अच्छे से खाद बन जाएगा। तो इस तरह से हम फैला लेंगे और इसके ऊपर हम लोग मिट्टी डाल देंगे, यानी कि दबा देंगे। ये पूरा प्रोसेस दबाने का है। तो अगर आपके घर पर आंगन में या पार्क वगैरह की सुविधा है जहां पर आप मिट्टी में दबा सकते हैं तो आप वहां पर भी ये ऐसे दबा सकते हैं, लेकिन अगर नहीं है तो आप मेरी तरह ऐसे गमला ले सकते हैं और उस गमले में आप इसको इस तरह से विसर्जित कर सकते हैं। ये बहुत अच्छा खाद बन जाएगा, पेड़ के लिए बहुत अच्छा रहेगा। और फ्रेंड्स जो ना ये हमने कलश लिया है इसमें जो पानी बचेगा उसको हम पूरे घर में छिड़केंगे, छिड़काव करेंगे पहले फूल से या दुर्वा घास से। उसके बाद या तो सूर्य को अर्घ दे दे जो पानी बच जाए उसको, या तो आप तुलसी मैया में सींच सकते हैं। और जो इसके अंदर सामान डाला था जैसे हल्दी, सुपारी, लौंग वगैरह जो हमने डाली थी वो आप सब्जी में डाल सकते हैं, सब्जी में प्रसाद स्वरूप आप उसको ग्रहण कर सकते हैं। और जो हमने ये मूर्तियां ली हैं, अगर आप मिट्टी की मूर्ति लेते हैं तो फिर तो आप उसको पानी में विसर्जित कर दीजिए। कुछ लोग हर बार नई मूर्ति लेके आते हैं मिट्टी की, तो अगर आप भी मिट्टी की नई मूर्ति लेके आते हैं हर बार तो आप उसको पानी में विसर्जित कर दें, घर पर ही विसर्जित करें। घर पर पानी में मूर्ति को कैसे विसर्जित करते हैं इसके लिए मैंने पहले वीडियो बनाया हुआ है, गणगौर को विसर्जित किया, किया था मैंने, तो उसका मैं आपको लिंक दे दूंगी, आप डिस्क्रिप्शन में चेक कर लेना। और अगर आप नई मूर्ति नहीं लाते हैं, हर बार एक ही मूर्ति को यूज करते हैं, तो फिर आप मूर्ति को अपने मंदिर में रखकर विराजमान करके और उसकी पूजा कर सकते हैं। जैसे कि मैं हर बार नई मूर्ति नहीं लेके आती हूँ, मैया रानी की मूर्ति मैं मंदिर में स्थापित कर देती हूँ, उसके बाद अगली बार चौकी लगाती हूँ तो इन्हीं मूर्तियों की दोबारा से पूजा करती हूँ। तो फ्रेंड्स इस तरह से, और जो सिक्का हमने डाला था इसमें कलश में सिक्का भी डाला था हमने, वो मैं भूल गई थी बताना। तो सिक्का जो हमने डाला था उसको आप या तो अपने लॉकर में रख लें या अपने पर्स में रख लें, वो बहुत ही शुभ माना जाता है, तो उसको आप अपने पास रखें। तो फ्रेंड्स अगर आपको घर में ही विसर्जन करने की मेरी ये छोटी सी विधि पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल माई पैसिफिक वॉल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी आने वाली वीडियोज का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। जय माता दी।